What is Memory? Memory, Computer की Working Storage या कारेकारी Memory होती है. यह Computer का सबसे महत्वपूल भाग होता है. इसे RAM कहते हैं. इसी में Process होने वाले Data और Data पर Processing करने के Program Instructions होते हैं, जिन्हें Control Unit ALU में Processing के लिए Registers में भेजता है. Processing के बाद जो सूचनाएं या Processed Data Generate होते हैं, वे भी Memory में ही आकर Store होते हैं. Memory में Data को संग्रा करने के लिए कई Storage Locations होती हैं. हर Storage Location एक Byte की होती है और हर Storage Location का एक पूर्णाक नंबर होता है, जिसे उस Memory Location का Address कहते हैं. हर Storage Location की पहचान उसके Address से होती है. वन बाइट की रैम में एक ही Character Store हो सकता है और इसमें सिर्फ एक ही Storage Location हो सकती हैं. इसी तरह एक किलो बाइट की रैम में 1024 Storage Locations हो सकती हैं और इसमें 1024 अक्षर Store हो सकते हैं. जो memory जितने byte की होती है उसमें उतने ही characters store हो सकते हैं और उसमें उतनी ही storage locations हो सकती हैं.